भगवान एक आवश्यक विषय वाणीपीडिया से आज की दुनिया में विभिन्न धर्मों के उद्भव के साथ व्यक्ति भगवान के बारे में भ्रमित हो जाता है। इसलिए जनता के सबसे प्रमुख प्रश्न हैं, भगवान कौन है, मैं कौन हूँ, भगवान से मेरा क्या रिश्ता है। वैदिक शास्त्रों में कहा गया है कि भगवान भगवान कृष्ण हैं और भगवान के सर्वोच्च व्यक्तित्व के लिए संस्कृत शब्द भगवान है। जैसा कि शास्त्रों में कहा गया है, भगवान की कुछ विशेषताएं इस प्रकार हैं कि वे इस ब्रह्मांडीय अभिव्यक्ति के मूल हैं, उनके पास छह ऐश्वर्य हैं और उनके पास कई रूप हैं जिन्हें वे जब चाहें प्रदर्शित कर सकते हैं। कोई भी अन्य व्यक्ति जो भगवान होने का दावा करता है वे धोखेबाज है, क्योंकि भगवान केवल एक ही हो सकता है, अर्थात sri krishna. srila prabhupada की पुस्तकें, व्याख्यान, वार्तालाप और पत्र इस आवश्यक विषय की व्यापक प्रस्तुति प्रदान करते हैं, जैसा कि वाणी कोट्स भगवान श्रेणी में देखा गया है। उनकी पुस्तकों का एक परिचय निम्नलिखित आठ उदाहरणों में दिया गया है। srila prabhupada की पुस्तकों से उदाहरण परम सत्य का अवैयक्तिक पहलू उच्चतम नहीं है। अवैयक्तिक विशेषता के ऊपर परमात्मा की विशेषता है और इसके ऊपर पूर्ण सत्य या भगवान की व्यक्तिगत विशेषता है। श्रीमद् भागवतम अपनी व्यक्तिगत विशेषता में पूर्ण सत्य के बारे में जानकारी देता है। यह निर्विशेषवादी साहित्य से ऊंचा है और वेदों के ज्ञानकांड प्रभाग से ऊंचा है। यह कर्मकांड विभाग से भी ऊंचा है और उपासना कांड विभाग से भी ऊंचा है, क्योंकि यह भगवान के सर्वोच्च व्यक्तित्व भगवान sri krishna की पूजा की सिफारिश करता है। श्रीमद् भागवत एक दशमलव एक दो वामनदेव ने पहले खुद को सार्वभौमिक रूप में विस्तारित किया और फिर खुद को मूल वामन रूप में बदल दिया। इस प्रकार उन्होंने बिल्कुल भगवान कृष्ण की तरह काम किया, जिन्होंने अर्जुन के अनुरोध पर पहले अपना सार्वभौमिक रूप दिखाया और बाद में कृष्ण के रूप में अपना मूल रूप फिर से शुरू कर दिया। भगवान अपनी इच्छानुसार कोई भी रूप धारण कर सकते हैं, लेकिन उनका मूल रूप कृष्ण का है। कृष्णस्तु भगवान स्वयं। एस बी एक दशमलव तीन अट्ठाईस। श्रीमद् भागवत आठ दशमलव दो एक पाँच। सभी ऊर्जाओं का मूल स्रोत या समम्बोनम परम सत्य है, जिसे परम ब्रह्म आदि कहा जाता है, और भगवान परम सत्य का अंतिम शब्द है। लेकिन नारायण, विष्णु और पुरुष जैसे भगवान के पर्यायवाची शब्दों के साथ भी अंतिम शब्द कृष्ण है, जैसा कि bhagavad gita में पुष्टि की गई है। अहं सर्वस्य प्रभो मत समन प्रवर्ते भगई दस दशमलव आठ आदि। इसके अलावा श्रीमद् भागवतम यह भगवान के ध्वनि अवतार के रूप में भगवान कृष्ण का प्रतिनिधित्व है। श्रीमद् भागवत दो दशमलव एक शून्य सात संस्कृत शब्द भगवान की व्याख्या व्यासदेव के पिता महान अधिकारी पराशर मुनि द्वारा की गई है। वह सर्वोच्च व्यक्तित्व जिसके पास सारी संपत्ति, सारी ताकत, सारी प्रसिद्धि, सारा सौंदर्य, सारा ज्ञान और सारा त्याग है, भगवान कहलाता है। ऐसे बहुत से व्यक्ति हैं जो बहुत अमीर हैं, बहुत शक्तिशाली हैं, बहुत सुंदर हैं, बहुत प्रसिद्ध हैं, बहुत विद्वान हैं और बहुत विरक्त हैं, लेकिन कोई भी यह दावा नहीं कर सकता कि उसके पास पूरी तरह से सभी धन, सभी ताकत आदि हैं।
केवल कृष्ण ही यह दावा कर सकते हैं क्योंकि वे भगवान हैं। bhagavad gita दो दशमलव दो, भगवान स्वयं कृष्ण हैं, कृष्णस्तु भगवान स्वयं, एस बी एक दशमलव तीन, अट्ठाईस। वह विश्वात्मा है, सभी का मूल परमात्मा, क्योंकि उसका पूर्ण भाग परमात्मा के रूप में विस्तारित होता है। bhagavad gita तेरह दशमलव तीन में इसकी पुष्टि की गई है। क्षेत्र ज्ञानम कप्पी माम विधि सर्व क्षेत्रेषु भारत। भगवान कृष्ण सभी जीवों के क्षेत्र ज्ञान या परमात्मा है। वह भगवान के व्यक्तित्व के सभी विस्तारों का मूल स्रोत है। श्रीमद् भागवत दस दशमलव दो छः उपनिषद जैसे वैदिक साहित्य में भगवान को स्पष्ट रूप से उनके अस्तित्व की सांसारिक अवधारणा से अलग किया गया है। उनकी पहचान पूरी तरह से आध्यात्मिक होने के कारण उनके रूप, नाम, गुणवत्ता और सामग्री आदि को विस्तृत रूप से पदार्थ से अलग किया गया है और इसलिए उन्हें कभी-कभी कम बुद्धिमान व्यक्तियों द्वारा निर्वैयक्तिक के रूप में गलत समझा जाता है। लेकिन तथ्यात्मक रूप से वे सर्वोच्च व्यक्ति भगवान हैं और उन्हें आंशिक रूप से परमात्मा या अवैयक्तिक ब्राह्मण के रूप में दर्शाया गया है। श्रीमद् भागवत एक दशमलव एक शून्य चौबीस। ऐसा नहीं है कि भगवान कृष्ण के पास अवतार का कोई स्रोत है। परम सत्य के सभी लक्षण पूर्ण रूप से भगवान श्री कृष्ण के व्यक्तित्व में मौजूद हैं और bhagavad gita में भगवान ने जोरदार ढंग से घोषणा की है कि उनसे बड़ा या उनके बराबर कोई सत्य नहीं है। इस श्लोक में स्वयं शब्द का उल्लेख विशेष रूप से यह पुष्टि करने के लिए किया गया है कि भगवान कृष्ण का स्वयं के अलावा कोई अन्य स्रोत नहीं है। हालांकि अन्य स्थानों पर अवतारों को उनके विशिष्ट कार्यों के कारण भगवान के रूप में वर्णित किया गया है, लेकिन कहीं भी उन्हें सर्वोच्च व्यक्तित्व घोषित नहीं किया गया है। श्रीमद् भागवत एक दशमलव तीन अट्ठाईस। जो लोग सत्य को जानते हैं वे जानते हैं कि जो केवल मानसिक चिंतन द्वारा पूर्ण तक पहुंचने का प्रयास करता है उसे अंततः निर्विशेष ब्रह्म का एहसास होगा, और जो योग अभ्यास के माध्यम से पूर्ण तक पहुंचने की कोशिश करता है वे परमात्मा को महसूस करने में सक्षम होगा, लेकिन जो ऐसा करता है संपूर्ण ज्ञान और आध्यात्मिक समझ से भगवान के आध्यात्मिक स्वरूप का एहसास होता है। चैतन्य चरितामृत आदि लीला दो दशमलव एक एक।